से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हमने नारियल का बुरादा डाला है, दो चम्मच। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक पिंच के जितना। इसमें हम देसी घी ऐड कर देंगे। पाँच चम्मच हमने यहाँ पे देसी घी ली थी। इसको अच्छे से मिला लें। पहले हमने घी को आटे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। बिल्कुल ऐसा हो जाना चाहिए आटा। अब हम इसमें पानी डाल के इसका आटा लगा लेंगे। इसका आटा ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पे आटा गुद गया हमारा। इसको छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। तब तक यहाँ पे हमने चाशनी बनानी है। हमने यहाँ पे दो ग्लास पानी लिया है। इसमें हमने दो ग्लास शक्कर डाली है। दो ग्लास पानी में दो ग्लास शक्कर डालें। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप उसी हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको चला लेंगे। इसमें हमने इलायची डाल दी है कुटी हुई। आप इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको पक, हम चाशनी को पका लेंगे। चाशनी हमारी जैसे गुलाब जामुन की चाशनी होती है, वैसी हो जाए। तो चलिए हम यहाँ पे अब तेल ले लिए हैं। इसमें हम आटा मिक्स कर लेंगे। इसको साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे हमने आटा ले लिया है। इसके हम लोई बना लेंगे।
इसी तरीके से आप सारी आटे की बना लें। यहाँ पे हमने टोटल दस बनाई हैं। ये आटे की हमने लोई बनाई है रोटी के साइज़ की। यहाँ पे हमने इसको बेल लिया है। अब सारी रोटियों को ऐसे बेल लें। यहाँ पे हमने एक रोटी ली है। इसमें हमने जो आटे और तेल का मिक्स करके बनाया था, इसमें लगा देंगे। इस पर हम एक रोटी लगा देते हैं। इसी तरीके से हम बाकी की भी कर लेंगे। यहाँ पे हमने पाँच रोटियों को चिपकाया है एक के ऊपर एक। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पर इसको चार से कम ना करें। इसको हम फिर से थोड़ा सा बेल लेते हैं ताकि ये बराबर हो जाए। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। अब हम इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अब हमने यहाँ पे एक पीस लिया है, इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद बेल लें इसको थोड़ा सा। अब इस तरीके से आप इसको शेप दे दें। बाकी सबको भी मैं ऐसे बना लेंगे। इसको हमने यहाँ पे फ्राई करना है। लो फ्लेम पे इसको फ्राई करें। हाई पे ये अच्छी नहीं होती हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमारी चाशनी भी रेडी है। इसमें हम सबको डाल देते हैं। इसको आधे घंटे के लिए छोड़ दें और हमारी मिठाई बिल्कुल परफेक्ट तरीके से रेडी। इसको अच्छे से डुबा देंगे हम इसमें। आधे घंटे बाद हमारी मिठाई बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।